फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आप सभी लोगों को कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जो कि बहुत कम लोगों को पता है और इसके अलावा जिन लोगों को पता है वह लोग भी अब धीरे-धीरे भूलते जा रहे हैं, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी भारत सरकार अभी इस बात को सेलिब्रेट कर रही है कि 11 लाख लोगों को भारत में लाने में सफलता मिल चुकी है और यहाँ पर भारत सरकार के लोग इस बात को सोशल मीडिया और सभी जगह पर शेयर कर रहे हैं कि वंदे भारत मिशन काफ़ी सफल रही है, जिससे कि बहुत से लोगों को उनके घरों तक पहुंचाया गया। लेकिन फ्रेंड्स, इस वंदे भारत मिशन में लोगों को किस तरीके की समस्याएं हुई हैं, लोगों को किस तरीके से लूटा गया है और क्या अभी भी वंदे भारत मिशन लोगों की मदद कर रहा है, इसके ऊपर कोई भी दूसरा न्यूज़ चैनल या फिर बड़े न्यूज़ चैनल इस बात को नहीं बता रहे हैं। फ्रेंड्स, आपको बताना चाहेंगे कि जब शुरुआत में वंदे भारत मिशन शुरू हुआ था उस समय केवल एयर इंडिया को ही इसमें अपनी उड़ानों को ऑपरेट करने की इजाज़त दी गई थी, जिस कारण से यहाँ पर एयर इंडिया मनमाने तरीके से लोगों से किराए से पैसे वसूल कर रही थी। आपको बताना चाहेंगे कि भारत से अमेरिका के एक साइड का किराया पचास हज़ार रुपये से साठ हज़ार के बीच में था। वहीं पर एयर इंडिया इस रूट पर एक लाख से एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये तक यात्रियों से किराया वसूल रही थी। यहाँ पर एयर इंडिया का ये लूट काफ़ी समय तक चलता रहा और फाइनली लोगों के द्वारा आवाज़ उठाने के बाद सरकार ने एयर इंडिया के अलावा भारत की दूसरी प्राइवेट Airlines कंपनियों को इसमें ऑपरेट करने की इजाज़त दी। उसके बाद जाकर एयर इंडिया ने अपने किराए में कमी की। इन सब के अलावा फ्रेंड्स, भारत सरकार की एम्बेसी जो कि दूसरे देशों में है वह भी यहाँ पर लोगों को किसी भी तरीके से कोई भी मदद नहीं कर पा रही थी, क्योंकि यहाँ पर जो लोग फंसे हुए थे उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा थी। इतने बड़े लेवल पर लोगों के फंसे होने के कारण यहाँ पर भारत सरकार की एम्बेसी भी लोगों को मदद नहीं कर पा रही थी। यहाँ पर भारत सरकार यदि एयर इंडिया के अलावा दूसरी भारतीय Airlines कंपनियों को भी अपनी उड़ानों को शुरू करने की इजाज़त दे देती तो अवश्य ही लोगों की थोड़ी समस्याएं कम हो जाती और लोग जल्दी से जल्दी अपने घर पहुंच पाते। लेकिन फ्रेंड्स, अब जो भी हो, यहाँ पर लोगों की इन सभी समस्याओं को भुलाकर अब वंदे भारत मिशन की सक्सेस को सेलिब्रेट किया जा रहा है कि वंदे भारत मिशन काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रहा है, जिसमें कि 11 लाख लोगों को अब तक उनके घरों तक पहुँचा दिया गया है। इसके अलावा फ्रेंड्स, ये अभी शुरुआत है। दुनिया में अभी कई ऐसे देश हैं जहां से अभी तक भारत सरकार ने एक भी उड़ानों को शुरू नहीं किया है और उन लोगों को यहां पर उम्मीद है कि भारत सरकार उनकी मदद करेगी और उनके लिए उड़ानों की शुरुआत करेगी। अभी उन लोगों को इंतज़ार है कि जहां पर वो लोग फंसे हुए हैं वहां से उनके लिए नई उड़ानों की शुरुआत कब से होगी। यहाँ पर हम आपके लिए लगातार ऐसी और जानकारी भरी वीडियो लेकर आते रहेंगे। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल के लिए इतना ही बताना था। फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।